कुछ नेटवर्क इशू के कारण वीडियो ऑफ हो गई थी, तो कंटिन्यू करते हैं द जर्नी ऑफ फूड्स। मैंने आप लोगों को बताया कि डाइजेशंस कैसे होती हैं, हमारे जो फूड्स होते हैं जो खाने के बाद क्या होती हैं, कुछ ऑर्गन्स में डाइजेशन की प्रक्रिया होती हैं। The are the mouth, food pipe, stomach, small intestine and large intestines. Intestines जो होती हैं, जो बड़ी आंत होती हैं, छोटी आंत होती हैं, जो हमारे पेट होते हैं, जो पाइप नली होती हैं, फूड नली जो खाने के लिए जो नली होती हैं, ये क्या होती हैं, हमारी सहायता करती हैं पाचन की प्रक्रियाओं में। मैंने बता रहा था। The mouth of the consist of the teeth and tongue. Food is the broken down into small pieces with the help of the teeth. The mouth of constants, जो हमारे मुंह होती हैं, मुंह के साथ में क्या होती है, दांत और टंग जुड़ी हुई होती हैं। Food is the broken down into small pieces, जो भोजन जो होते हैं उसको छोटे छोटे टुकड़ों में क्या किया जाती हैं, पीस किए जाते हैं दांतों की सहायता से और उन्हें कहा जाता है। There are the four kinds of the teeth in our mouth of the serve in different the purpose. जो हमारी दांतें होती हैं, there of mouth four kinds जो होती हैं, फोर प्रकार से, चार प्रकार से होती हैं। Our mouth of the serve different purpose, जो विभिन्न उद्देश्यों की पूर्ति करता है। पर्पस विभिन्न उद्देश्यों की क्या करता है, पूर्ति करता है। मैंने आप लोग को ये जो टॉपिक है, ये जो पैराग्राफ है, मैं आप लोग को समझाया कि जो हमारे मुंह होती हैं, मुंह के साथ में दांत जुड़ी होती हैं, ये देखिए दांत जुड़ी रहती हैं, वो भोजन जो होती हैं छोटे छोटे टुकड़ों में क्या किए जाते हैं, उनको पीसा जाता है, टुकड़ा किया जाता है स्मॉल पीसेस में और वो खाया जाता है, हेल्प किया जाता है, जो हमारी दांतें सहायता करती है। देयर आर फोर काइंड्स, जो चार प्रकार के दांत जो होती है काइंड्स होती हैं, जो कि माउथ को क्या करती हैं, डिफरेंट पर्पस, जो विभिन्न उद्देश्यों की पूर्ति करता है, है ना। तो नेक्स्ट जो पैराग्राफ है, tongue is the fleshy organs present in the mouth. जो हमारे जीभ होते हैं, एक पाचन रस जो होती है, पाचन रस जो होती है हमारे माउथ में प्रेजेंट रहती है, मौजूद रहती है। It help to taste and move the form, move the food. जो खाना को क्या करती हैं, खाना को उनमें टेस्ट बनाने के लिए, उन्हें स्थानांतरित करने के लिए, मूव स्थानांतरित करने के लिए क्या करती हैं, सहायता करती हैं। पाचन जो रस होती है हम लोग की। The tongue has tiny taste, the tongue has tiny taste buds that help it to identify different taste like sweet, salty, sour and bitter.
जो जीभ होती हैं उसमें एक स्वाद कलिकाएँ पाई जाती है, टैनी टेस्ट पाई जाती है, स्वाद कलिकाएँ पाई जाती है। Buds that help in the identify, वह हमें चेक करती है, पहचानती है। डिफरेंट टेस्ट, अलग अलग टेस्ट को, स्वाद को, जैसे स्वीट मीठा, साल्टली नमकीन, सौर कड़वा एंड बिटर, सॉरी सौर जो होती है खट्टा होती है एंड बिटर कड़वा होती है। तो ये जो चार प्रकार के स्वाद को क्या करती है, वह पहचानती है। तो मैंने आप लोग को टंथ के बारे में जानकारी दिया, टीथ के बारे में जानकारी दिया। ये जो आप देख सकते हैं जो हमारे डाइजेशन सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम, इसको आप अच्छे से याद रखिएगा। ये जो सिस्टम्स है, mouth, food pipe, stomach, large intestines and small intestines and anus जो होती हैं, ये डाइजेशंस में हमारी पाचन क्रिया में क्या करती हैं, सहायता प्रदान करती हैं। फन टाइम जो दी हुई है, फन टाइम्स को आप लोग पढ़िएगा। इसमें दिया हुआ है कि जो दांतों के प्रकार होते हैं, कुछ जो जीभ होती हैं हमारे टंग होती हैं, बताया गया है कि अलग अलग भागों में चार प्रकार के टेस्ट होते हैं, जो कि सॉल्टली होती हैं एंड बीटर्स होती हैं and sour and sweet and bitters होती हैं। ये जो जीभ होती हैं हमारे, इसमें बताया गया है ये जो जीभ होती हैं, ये वाला भाग और ये वाला भाग जो होती हैं अलग अलग भागों में अलग अलग स्वाद होती हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट पेजेस में देखते हैं, नेक्स्ट पैराग्राफ देखिएगा। नेक्स्ट पैराग्राफ के माध्यम से हम लोग स्टडी करेंगे कि पेजेस नंबर 66 निकलाइएगा। New chapter the journey of foods जो होती हैं, पेज नंबर 66, 66 में देखेंगे। What happen, यहाँ पर देखिएगा what happens के बारे में बताया गया है। What happens when you see और think your the favourite foods. जब आप अपने फेवरेट्स फूड के बारे में सोचते हैं या फिर जानते हैं या फिर है ना पसंद करते हैं यूर, तो your mouth start wasting this wastery fruit in the called saliva. जो हमारी माउथ होती है, माउथ जो होती है वेस्टिंग से क्या किया जाता है, start wasting your mouth starting where in the fluid and the saliva. हमें पानी में हमारी मुंह में क्या आती है, पानी आ जाती है। जब कुछ अपन पसंदीदा चीज़ को देखा जाता है तो हमारी मुंह में क्या आती है, पानी आ जाती है। पानी आने के बाद this wasting in the food in the called saliva, जिसे हम लार के नाम से जानते हैं। इसे क्या बोलते हैं, लार, सिल्वा, लार जिसको बोला जाता है, लार के नाम से जानते हैं। Take a pieces in the chapati and chew in salt it slowly from some times.
बहुत कुछ समय बाद, कुछ समय कुछ समय बाद क्या होती हैं, कुछ चपाती को लें, उन्हें पीसेस में छोटे छोटे पीसेस में काट दें, स्लोली काटें और थोड़ी देर बाद क्या करें, आफ्टर ए वाइल्स, थोड़ी देर बाद चबाएँ बोला जा रहा है। आफ्टर ए वाइल्स, थोड़ी देर बाद I will taste sweets. आप छोटे छोटे पीसेस में उसको चपाती को चापते रहेंगे, काटते रहेंगे तो क्या होती हैं, उनमें जो टेस्ट आती हैं वे मीठे लगने लगती हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है टेस्ट स्वीट, तो मीठे लगने लगती है। This is the because saliva first makes with the food with food and moisten it. जो सिल्वा होती हैं, लार होती हैं, फिक्स विद द फूड्स, खाने के बाद क्या होती हैं, लारें आती हैं। Then the subtractions called the enzymes. Enzymes जिसे हम क्या करते हैं, एंजाइम्स करते हैं, हमारे जो बॉडीज़ में, हमारी जो लार ग्रंथि में क्या होती हैं, प्रेजेंट रहती हैं एंजाइम। इन सिल्वा लार भी, लार के साथ में क्या होती हैं, साथ रहती हैं। Break down the carbon dioxide, और कार्बन डाइऑक्साइड के माध्यम से क्या होती है, in the food of the sugar, मीठे लगने लगते हैं। This make in the food taste in sweet, this the beginning of the process. ये जो प्रोसेस होती हैं, ये जो प्रक्रिया होती हैं, खाने की जो प्रक्रियाएँ होती हैं, टेस्ट उनमें स्वीट्स क्या होती हैं, मीठे लगने के बाद उनकी जो प्रोसेस होती हैं, डाइजेशंस की जो प्रोसेस होती हैं, the food do not the get of the fully digested in the mouth and tongue, roll of the moist the food in फैल बाल। यह एक नम भोजन होती हैं जो कि टंग जो हमारी गेंद, जो हमारी जीभ की में भूमिका निभाती है, गेंद की भूमिका निभाती है। बाल यहाँ पर लिखा हुआ है, गेंद की एक भूमिका निकालती है, भूमिका भूमिका निभाती है। यहाँ पर रोल्स लिखा हुआ है, भूमिका निभाना। It passes food of the back of the mouth where in the slot. जो हमारी माउथ होती है उनमें पीछे धकेल देती है, बैक पीछे धकेल देती है और उसे निगल जाती है। ये चीज़ बताया गया है कि मैंने आप लोगों को कुछ डाइजेशंस के बारे में समझाया एंड उनके टंग के बारे में बताया, टिंग के बारे में बताया, भोजन की जो यात्राएँ होती है, द जर्नी ऑफ फूड्स कैसे होती हैं, भोजन कैसे कैसे उपयोग किए जाते हैं, इसके बारे में मैंने आपसे जानकारी दिया। आपने पहले भी फोर क्लासेस में पढ़ के आए हैं भोजन की यात्रा को, जो कि आपको समझने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। तो बात करते हैं हम नेक्स्ट पैराग्राफ। नेक्स्ट पैराग्राफ में दिए हुए हैं फैक्ट आंस के रूप में दिए हैं, फैक्ट आंस को आप लोग पढ़िएगा। And the food goes from the mouth of the smart stomach stomach through of the food pipe. जो भोजन होती हैं वह मुँह, वो जो भोजन भोजन पाइप के माध्यम से हमारी जो मुँह में जो पेट होती है, मुँह और पेट के माध्यम से हमारी भोजन करते हैं या फिर किया जाता है बोल सकते हैं। The stomach जो पेट होती हैं, it are the surnates into a semi fluids of mixers, उसे क्या किया जाता है, अर्ध तरल में भी क्या किया जाता है, मिश्रण किया जाता है। This commonly designs digestion food of the passes through of the wall of the small intestine into the blood stream. Blood stream. This completely digest food process, जो प्रक्रियाएँ होती हैं, क्या प्रक्रिया होती हैं, पेट की जो दीवारें होती हैं पाचन रस का, पाचन रस का क्या करती हैं, प्रसव करती हैं, जो भोजन को सरल रूप में आने से क्या करती हैं, आगे बढ़ाती हैं। भोजन को सरल रूप में क्या करती हैं, आगे बढ़ाती हैं। The valve of the stomach, पेट की जो दीवारें होती हैं, पाचन की जो दीवारें होती हैं, वह स्राव करती हैं, जो भोजन को सरल रूप में क्या करती हैं, आगे बढ़ाती हैं। मैंने आप लोग को बताया कि द पर्सनली क्या होती हैं, यहाँ पर कुछ चीज़ के बारे में बताया गया है। Food of the test of the different parts of the body of the give of energy. Give of energy क्या बताया गया है, गिव ऑफ एनर्जी हमें ताकत प्रदान करती है। भोजन करने से अलग अलग प्रकार की क्या करती हैं, हमें ताकत प्रदान करती है। यहाँ पूरी पूरी तरह से क्या होती हैं, पचा हुआ जो भोजन होती हैं, पेट में जो आशंकिक रूप से पचा हुआ जो भोजन छोटी आंत में प्रवेश करती हैं, यहाँ पाचक के रसों द्वारा पूरी तरह से पच जाता है। यह पूरी तरह से क्या होती है, पचा हुआ जो भोजन होते हैं आंत की दीवारों से रक्त प्रवाह में क्या करता है, गुजरता है। आंत जो होती हैं, छोटी आंत, बड़ी आंत, यकृत, लीवर, है ना, इससे क्या होती हैं, दीवारों में रक्त प्रवाह में क्या करती हैं, गुजरता है, बताया गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ चीज़ पैराग्राफ्स दिए हुए हैं। Some tips, some tips for the good decisions, जो गुड डाइजेशंस होती हैं, some types for the good digestions, जो अच्छे पाचन के लिए कुछ सुझाव दिए गए हैं। अच्छे पाचन के सुझाव क्या क्या दिए गए हैं? फर्स्ट सुझाव दिया गया है, take small bites and the chew your food wells. जब भी आप भोजन करें उसे छोटे टुकड़े में क्या कर दें, चबा के खाएं। सेकेंड जो होती है, drinks lost water during the day, it help in the digestion food, है ना। ज़्यादा मात्रा में क्या किए, पानी पिए प्रत्येक डे, प्रत्येक दिन, और जो कि it's help the digestion food, जो फूड्स होते हैं पाचन को, खाने को पचाने के लिए क्या करती हैं, पानी सहायता करती हैं। Some tips of food decisions के बारे में बताया कि कैसे हम दो टिप्स बताया, और टिप्स कुछ टिप्स हैं और मैं जानकारी दे रहा हूँ कि क्या होती हैं टिप्स जो होती हैं।
देख सकते हैं यहाँ पर टिप्स के बारे में दिया हुआ है, ये देखिएगा यहाँ पर कुछ टिप्स दिए हुए हैं। Sit or walk slowly for at least half an hour after a meals. Do not sleep with a full stomach. Stomach. Sit or walk, जैसे खाना खाने के हाफ आवर, आधा घंटे के बाद क्या होनी चाहिए, आपको कहीं वॉक करना चाहिए, कहीं घूमना चाहिए, कहीं टहलना चाहिए बताया गया है, है ना। डू नॉट स्लीप, है ना, सोना नहीं है, फुल स्टोमच, पेट के बल आपको सोना नहीं है, ये चीज़ बताया गया है। उसके बाद बताया गया है कि included, included raw in the food rich in the fibers in your diet. It helps to move from the within the body and eliminates waste from its, है ना। यहाँ पर बताया गया है कुछ इंक्लूडेड रॉ जो फूड रिच होते हैं, फाइबर्स होते हैं, your dice होते हैं, एंड मूव फॉर्म, मतलब खाना को आपको एक स्थान से दूसरे स्थान क्या होता है, स्थानांतरित करना होता है, within the body and the, है ना, elements and waste from its, जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं विद इन द बॉडी, आपके शरीर में जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं उसे क्या करता है, मूव करना रहता है, है ना। क्या क्या मूव करती है, जैसे कुछ food in the rich fibres जो होते हैं वह आपकी बॉडी को रिलैक्स करती हैं, आपकी बॉडी को क्या करती हैं, पचाती हैं। तो मैंने आप लोगों को कुछ टॉपिक के बारे में समझाया कि द जर्नी ऑफ फूड्स क्या होती हैं, उनकी जो पाचन्स होती हैं, उनके जो एंजाइम्स होते हैं, फूड पाइप्स क्या होती हैं, स्टोमेच क्या होती हैं, सब के बारे में जानकारी दिया, अध्ययन करवाया। रीड एंड रिफ्लेक्ट को आप लोग स्टडी कीजिएगा, है ना, कि रीड एंड रिफ्लेक्ट में कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं, उसके बारे में मैं भी आप लोगों को चर्चा करूंगा जब क्लासेस लगेगी, है ना, तो मैं आपसे चर्चा करूंगा इसके बारे में। तो कुछ एक्सरसाइज जो दिए हुए हैं, एक्सरसाइज के बारे में बात करते हैं। One answer in one words, आपको क्या करना है, इसके एक व-, इसके बारे में क्या करना है, आपको एक शब्दों में उत्तर देना है। डाइजेशंस बिगिंस हेयर, इसकी वन वर्ड्स में क्या होती हैं, जो हमारी माउथ होती हैं वह डाइजेशंस में क्या करती हैं, सहायता करती हैं, तो माउथ लिख सकते हैं। डाइजेशंस एंड हेयर, बिगिनिंग शुरुआत क्या होती है, डाइजेशन की शुरुआत मुंह से होती है, डाइजेशन की एंड कहाँ से होती है, तो कहाँ से होती है, स्मॉल, स्मॉल लिखेंगे यहाँ पर, स्मॉल इंटेस्टाइन मतलब छोटी आंत से होती हैं। कहाँ से होती हैं, छोटी आंत, जो छोटी आंत होती हैं छोटी आंत से होती हैं। थर्ड नंबर में बताया गया है, थर्ड नंबर आप देख सकते हैं, ये जो थर्ड नंबर दिया हुआ है, the organs the crush the foods, जो फूड्स होते हैं हमारे ऑर्गन्स में, हमारे अंग में, है ना, क्या होती हैं, स्टोमेच, स्टॉम जो हमारी पेट होती हैं, लिख सकते हैं आप। फोर्थ नंबर जो दिया हुआ है, फोर्थ नंबर में लिख सकते हैं the pipe the that connects the mouth of the stomach, जो हमारी पेट्स में, स्टोमेच में क्या होती हैं, जो पेट और मुंह में जो पाइप्स होती हैं, can nots the mouth. तो आप यहाँ पर लिखिएगा फूड पाइप, भोजन, फूड पाइप, फोर्थ नंबर में लिखिएगा। क्या लिखेंगे, फूड पाइप लिख सकते हैं। फूड पाइप को आप लिख सकते हैं यहाँ पर फूड पाइप फोर्थ नंबर में, ठीक। अब देखिए पेजेस नंबर, पेजेस नंबर आएंगे आप 68 में देखिएगा, पेजेस नंबर 68 में बात की गई है, किसके बारे में बात की गई है, इनके कुछ पेजेस नंबर देखिएगा, five page sixty eight page number पे जाइएगा। The watery fluid in the mouth are that the digest and the convert starch and sugar, starch and sugar की बात की गई है। देखिए कि कन्वर्ट करता है, उसको चेंज करता है, कौन चेंज करता है, कन्वर्ट करता है, किस में चेंज करता है, स्टार्च एंड शुगर में चेंज करता है, उसको बोला गया है जो कि watery fluid in the mouth होती हैं, जो हमारे मुंह में होती हैं। तो जो लार होती हैं, क्या होती हैं, लार, लार जो होती हैं वह क्या करती हैं, चेंज करती हैं। लार आप लिख सकते हैं, लार को, सैलिवा को। एंड बी नंबर दिए हुए हैं, बी नंबर ट्रू और फॉल्स को आप लोग क्या करना है, यहाँ पर ट्रू फॉल्स ट्रू क्या लिखेंगे, यहाँ पर आप भर सकते हैं ट्रू फॉल्स को, है ना। तो ट्रू फॉल्स को देखिएगा, B number true false exercise page number 68 में देखिएगा, true false, food pipe contents the stomach to the small intestine, intestine, intestines. क्या बताया गया है, जो हमारी फूड पाइप होती हैं, खाद्य जो नली होती हैं, पेट से होती हुई क्या होती हैं, पेट से होते हुए छोटी आंत तक जाती हैं, क्या यह पूछा जा रहा है। तो वो तो मुंह के होता, मुंह के होकर क्या आती हैं, छोटी आंत तक जाती हैं। तो आप क्या लिखेंगे, फॉल्स। पहले नंबर क्या आ जाएगा, फॉल्स।
फॉल्स लिख सकते हैं। सेकेंड नंबर क्या दिया हुआ है? Tongue is a fleshy organs present in the mouth. Tongue जो होती है हमारी जीभ हुई होती है, फ्लैशली ऑर्गन्स, हाँ एक पाचन रस जो होती हैं अंग में प्रेजेंट रहती हैं हमारे मुंह में, तो ये क्या हो जाएगा? ट्रू। क्या कर सकते हैं? ट्रू लिख सकते हैं, यहाँ पर ट्रू होगा। थर्ड नंबर जो दिया हुआ है, stomach secretes saliva that helps to digest starch. दो पेट होती हैं, स्क्रेट जो होती हैं, द लार को क्या करती हैं? डाइजेस्ट होने में सहायता करती हैं क्या? नहीं, तो ये क्या होगा? फॉल्स। आप यहाँ को क्या करेंगे? थर्ड नंबर को क्या करेंगे? फॉल्स, फॉल्स लिखेंगे, ये हो जाएगा फॉल्स। ठीक है, फोर्थ नंबर देखिएगा, digestions, digest, digenes and ends in the small instance, instance. Fourth number जो डाइजेशंस की प्रक्रिया होती है वो क्या कहती हैं? स्मॉल इंटेस्टाइन होती है, इंटेस्टाइन से होती हैं, जो छोटी ग्रंथि होती हैं, स्मॉल ग्रंथि होती हैं, छोटी आंत तक हो जाती हैं क्या? हाँ, तो ये क्या हो जाएगा? ट्रू, ट्रू हो जाएगा, क्योंकि आपकी जो डाइजेशंस होती हैं वह मुंह से छोटी आंत तक जाती हैं, तो इसमें छोटी आंत के बारे में बात की गई है, छोटी आंत के बारे में, तो यह हो जाएगा ट्रू। फाइव नंबर देखिएगा, water is the absorbed absorbed from the food in the large intestines. जो पानी की क्या होती हैं, पानी के माध्यम से हम खाद्य पदार्थों को क्या कर सकते हैं? लार्ज इंटेस्टाइन्स मतलब बड़ी आंत के लिए बारे बताया गया, बताया गया है, बड़ी आंत के लिए खाद्य पदार्थ नहीं होती है, तो ये हो जाएगा फॉल्स, ये हो जाएगा फॉल्स। तो आप क्या करेंगे, वन नंबर को यहाँ पर लिखेंगे फॉल्स, ये हो जाएगा ट्रू, ये हो जाएगा फॉल्स, ये हो जाएगा ट्रू, ये हो जाएगा फॉल्स। आप देख सकते हैं ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स। मैं आप लोगों को give reason from the followings को बताऊंगा, नोट्स के माध्यम से फॉरवर्ड करूंगा, आपको ग्रुप से मैं भेजूंगा, और कुछ क्वेश्चंस आंसर दिए हुए हैं, कुछ क्वेश्चंस आंसर दिए हुए हैं, इसको भी मैं आप लोग को नोट्स के माध्यम से सेंड करूंगा ग्रुप्स में। तो आप लोग स्टडी कीजिएगा अच्छे से, बी केयरफुल स्टडी कीजिए। जहां आपको दिक्कतें होती हैं समझने में, जहां आपको दिक्कतें आ रही हैं मेरे को बताइएगा, पुनः मैं आपको उस चैप्टर को, उस पैराग्राफ्स को, उस नोट्स को मैं पूरा सुधार के अच्छे से आप लोगों को फिर से स्टडी करवाऊंगा। तो आप लोगों से एक आग्रह है मेरी कि आप लोग बी केयरफुल रहिए, क्योंकि जो कोरोना महामारी है बहुत ही बढ़ रही है। घर से जब भी बाहर निकलें मास्क लगाएं, कुछ दूरी में रहकर बात करें और अच्छे से स्टडी कीजिएगा, क्योंकि ये जो महामारी है आप लोग की एग्ज़ाम ऑनलाइन प्रक्रिया से ही हो सकती है। स्कूल खुलने की चांसेस बहुत कम है, तो आप लोग अच्छे से स्टडी कीजिएगा। जनवरी फरवरी तक खुल भी सकती है, ऐसे संदेह आ रही है। चलिए नेक्स्ट क्लासेस के लिए हम लोग बात करेंगे थर्टीन चैप्टर। बाय बेटा।